Hi friends, आज शुरू करते हैं Beautiful You के Part-2। पिछले पार्ट में हमने सुना था फाइनली दो साल बाद जान इबो के सामने आता है, वो भी उसके ऑफिस में इंटरव्यू देने के लिए। अब आगे की स्टोरी। जब इबो जान को अपने आंखों के सामने देखता है वो तो पूरी तरह शॉक हो जाता है। जान भी पूरी तरह सरप्राइज था। इबो के हार्ट बीट बहुत ज़्यादा फास्ट हो गया था। उसके दिमाग में तो बहुत सारी चीज़ें आने लगता है। वो अपने चेयर से गिरने ही वाला था कि वो अपने आप को संभाल लेता है। बस वो यही होप कर रहा था जान सभी के सामने ये रिवील ना करे कि वो दोनों एक दूसरे को जानते हैं, क्योंकि उसके फादर को पता नहीं है कि वो गे है। जान छोटे से स्माइल देते हुए कहता है, आप स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ करना चाहता हूँ। ईबो के फादर कहते हैं, क्या? जान कहता है, प्लीज़ आप मेरे एप्लीकेशन देखकर मुझे कंसिडर मत कीजिए, क्योंकि मेरे फादर ने फोर्स किया था कि मैं इस जॉब के लिए पूरी तरह सूटेबल हूँ, मगर मैं ये नहीं सोचता। ईबो के फादर कहते हैं, तुम्हारे फादर कौन है? जान कहता है, मेरे फादर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। वो चाहते हैं कि मैं यहीं पर ही काम करूं आपके बेटे के पर्सनल असिस्टेंट के रूप में। ईबो के फादर कहते हैं, तो फिर तुम इस बात पर डिसएग्री क्यों कर रहे हो? मैं तुम्हें एक चांस देना चाहता हूँ। ये मेरा बेटा ईबो है, वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का हेड है, वो तुम्हारा हेल्प करेगा। ईबो भी इमीडिएटली कहता है, हाँ मैं तुम्हारा ज़रूर हेल्प करूँगा। वो दोनों एक दूसरे के साथ इस तरह दिखा रहे थे जैसे वो दोनों एक दूसरे को नहीं जानते। अब ईजान वहाँ पर काम करने के लिए एग्री हो जाता है। ईबो भी बहुत ज़्यादा खुश था कि फाइनली उसका किस्मत उसे सेकंड चांस दिया है जान के करीब रहने के लिए। अब वो इस पर जान को कभी भी अपने आप से दूर नहीं करेगा। अब हम जान के पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे कि वो ईबो के लिए क्या फील कर रहा है। इंटरव्यू के पहले की बात है, जान अलार्म बजने से पहले ही उसकी नींद टूट जाता है। वो आज यूजुअल से बहुत जल्दी उठ गया था। आज तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। आज जो उसकी इंटरव्यू होने वाला है। वो तो लास्ट नाइट हार्डली ही सो पाया था। वो अपने बेड पर जंप करते हुए बाथरूम की तरफ दौड़ने लगता है। इमीडिएटली शावर लेकर ब्रश करके पाँच मिनट में रेडी हो जाता है। वो अपने लिए एक नया सूट और अपने हेयर को अच्छे तरीके से स्टाइल करने लगता है और वो मिरर के सामने खड़े होकर अपने आप को देखने लगता है। वो रेडी होने के बाद नीचे आता है, जहाँ पर उसके फादर ब्रेकफास्ट टेबल पर बैठे हुए थे। वो क्लैपिंग करते हुए कहते हैं, ओ यस, ये मेरा ब्यूटीफुल बेटा है, मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहा हूँ, तुम बहुत ज़्यादा अच्छे दिख रहे हो। जान मुस्कुराते हुए कहता है, thank you dad, I hope आज का दिन बहुत अच्छे से जाए।
उसके डैड कहते हैं, मैं तो पूरी तरह श्योर हूँ, तुम हमेशा याद रखना हम लोगों ने क्या बातें की थी। जान थोड़ा सा डरते हुए कहता है, मगर क्या आपको लगता है ये रियली में काम करेगा? उसके पापा तो पूरी तरह श्योर थे, ऑफ कोर्स मैंने जो कहा है वही करना, क्योंकि आज से पहले कंपनी में अपने आप को इंट्रोड्यूस इस तरह कभी किसी ने भी नहीं किया होगा। मैं गारंटी देता हूँ वो लोग तुम्हें ये जॉब ज़रूर देंगे, और जब उन्हें ये पता चलेगा कि मैं कौन हूँ तो तुम्हारा जॉब पूरी तरह कंफर्म है। जान कहता है, मगर उन्हें पता नहीं कि आप मुझे कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। उसके डैड कहते हैं, वो बस अपने बेटे के लिए हूँ। जान तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था वो इंटरव्यू देने के लिए। उसके डैड कहते हैं, जान मुझ पर भरोसा करो, मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया है, वो वहीं पर है। जान थोड़ा सा डरते हुए कहता है, क्या उसने मुझे याद रखा होगा या फिर किसी और के लिए मुझे भूल गया होगा तो? उसके डैड कहते हैं, डोंट वरी, मैं पूरी तरह श्योर हूँ कि वो तुम्हें ज़रूर याद रखा होगा। अगर वो भूल गया होगा तो फिर वो तुम्हारे प्यार के काबिल नहीं है। तुम उसे कितने सालों से लाइक करते हो? ध्यान बड़े से स्माइल देते हुए कहता है, मुझे लगता है नौ या दस साल हो गया होगा। और डैड, मैं तो बेट लगा सकता हूँ कि वो मुझे कभी भी भूला नहीं होगा। उसके डैड जान को गले लगाते हुए कहते हैं, जान ये बात कभी भी मत भूलना, तुम्हारी बॉडी पूरी तरह स्पेशल है, हमेशा केयरफुल रहना। तुम्हारा इंटरव्यू कब है? जान कहता है, वन थर्टी को, और मैं अपना ख्याल भी रखूँगा। मैं पहले सेमेंट्री जाऊँगा, उसके बाद मामा से मिलने के लिए, उसके बाद ही मैं इंटरव्यू के लिए चला जाऊँगा। अब वो दोनों ब्रेकफास्ट करने लगते हैं। ब्रेकफास्ट के बाद जान रेडी होने लगता है इंटरव्यू देने के लिए। वो फिर से बहुत ज़्यादा नर्वस हो गया था। वो कुछ हफ्तों से पहले से ही पेपर था, प्लानिंग कर रहा था, मगर वो अभी बहुत ज़्यादा नर्वस हो रहा था। क्या वो अभी भी मुझे याद रखा होगा? वो पास्ट टाइम की याद करने लगता है। जब वो पहली बार ईबो से मिला था उस वक्त वो बस थर्टीन इयर्स का था। वो अपने अंकल के घर समर के वेकेशन पर घूमने के लिए आया था। वो अपने कजिन जैंग के साथ यूथ क्लब गया था, जहाँ पर वो पहली बार ईबो से मिला था। पहली नज़र में ही जान ईबो से प्यार कर बैठा था। ईबो उस वक्त अपने दोस्तों के बीच बहुत ज़्यादा पॉपुलर था, क्योंकि वो स्पोर्ट्समैन था। वो बास्केटबॉल खेलता था, सॉकर, वॉलीबॉल, टेबल टेनिस, वो हर चीज़ में परफेक्ट था। जान बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है। उन दोनों जान सीक्रेटली ईबो को देखा करता था। वो एक बार ईबो को अप्रोच करना चाहता था, मगर वो बहुत ज़्यादा शाय फील कर रहा था। उसी तरह वेकेशनल भी ख़त्म हो जाता है।
जान अब अपने घर वापस आ गया था। वो बहुत ज़्यादा सैड था कि वो एक बार ईबो से बात नहीं कर पाया। उसने तो ये सोच रखा था कि वो कभी भी ईबो से नहीं मिल पाएगा, मगर जान को थोड़ी सी हेल्प मिल जाता है उसकी कजन चेंग के वजह से। वो रेनी डे में भी एक बार मिलने आया था। फिर से वो यूथ क्लब गया था जहाँ पर सारे यंगस्टर छोटा सा डिस्को पार्टी कर रहे थे। जान जब टॉयलेट में था, ईबो भी वहाँ पर गया था। चेंग के ट्रिप के वजह से ईबो नीचे गिरने ही वाला था कि ईबो जान के आर्म को पकड़कर वो दोनों नीचे गिर जाते हैं और एक्सीडेंटली स्मॉल केस हो जाता है। जान की सांसें तो जैसे वहीं पर ही रुक गया था। वो पूरी तरह नर्वस था। ईबो शर्माते हुए सॉरी सॉरी कहने लगता है, सॉरी मैं गिर गया, मेरा ऐसा कोई। जान सॉफ्टली कहता है, इट्स ओके. ईबो के सारे फ्रेंड्स उन दोनों को देखकर बड़े जोर से हंसने लगते हैं। ईबो हड़बड़ी में खड़ा होने लगता है। जान तो चेंग को क्लियर देने लगता है। वो कभी भी ऐसा इमेजिन नहीं किया था कि उन दोनों के फर्स्ट कन्वर्सेशन इस तरह एम्बेरेसिंग होगा, मगर कहीं ना कहीं वो खुश भी था। अनजाने में ही सही उन दोनों के फर्स्ट किस हो गया था। उस एक्सीडेंट के बाद ईबो अपने घर वापस चला गया था। जान जो सीक्रेटली कुछ पिक्चर खींचा हुआ था वो हमेशा अपने पास रखा हुआ था। पाँच साल बाद उसके पेरेंट्स बीजिंग मूव कर लेते हैं, जहाँ पर उसके फादर फेडरल कोर्ट में चीफ जस्टिस थे और उसके मदर फ्रीलांस रेस्टोरेंट में वर्क करते थे। जान अभी भी वहीं पर ही स्टडी किया हुआ था। वो अभी भी ईबो को नहीं भूला था। जो उसने सीक्रेटली पिक्चर क्लिक किया हुआ था वो अभी भी उसके पास था। दो साल बाद सेमेस्टर ब्रेक में जान बीजिंग वापस आया था। वो इवनिंग के टाइम चेंग और अपने ओल्डर सिस्टर यानली के साथ क्लब घूमने के लिए आया था। वो दोनों तो अपने पार्टनर के साथ डांस करने लगते हैं। जान जब वहाँ पर अकेला डांस कर रहा था, मिडिल में ईबो उसके पास आकर उसके साथ डांस करने लगता है। जान तो पूरी तरह शौक था और बहुत ज़्यादा खुश। जान को लगता था कि ईबो उसे पहले से याद रखा हुआ है, वो उसके लिए कोई स्ट्रेंज नहीं है। मगर होटल रूम में जान को रियलाइज हो जाता है कि ईबो को जान के बारे में कुछ भी याद नहीं है। मगर जान भी कोई भी परवाह नहीं था। ईबो के साथ वो बहुत ज़्यादा खुश था। ईबो को वो फिर से देखकर अराउंड पाँच बजे जान की नींद टूट जाता है, जो ईबो के नेक्स्ट में ही सोया हुआ था। उसे जैसे ही चेंग और यानली की बातें याद आता है, वो क्विकली ड्रेसअप होकर वहाँ से जाने लगता है। उसे पता है उसके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा वरीड हो रहे होंगे। वो ईबो के लिए शॉर्ट सा नोट लेकर कैब लेकर वहाँ से जाने लगता है। वो बहुत ज़्यादा अनोइंग फील रहा था कि वो इस तरह स्टूपिड सा मैसेज कैसे लिख सकता है। एटलीस्ट वो अपना फ़ोन नंबर तो लिख सकता था, मगर अब कुछ भी चेंज नहीं हो सकता। जब वो घर पहुंचता है उसके पेरेंट्स उसके लिए बहुत ज़्यादा वरीड हो रहे थे।
जहान अब सब कुछ एडमिट कर लेता है कि वो एक मैन के साथ अभी सोकर आया है, मगर वो ये बात भी क्लियर कर लेता है कि उसने प्रोटेक्शन यूज़ किया था। उसके पेरेंट्स थोड़ा सा रिलीफ फील करते हैं। जान जब ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड का था, उसे पता चला था कि वो प्रेग्नेंट हो सकता है। उसी दिन ही जान आगे की स्टडी के लिए वहाँ से चला जाता है। वो अपनी फीलिंग के बारे में और वन नाइट स्टैंड के बारे में अपने पेरेंट्स को सब कुछ कह दिया था और अपने फादर को कहा था वहाँ ईबो को ढूँढने के लिए। जैसे ही उसके फादर को पता चला वो लोग ईबो के लिए पर्सनल असिस्टेंट ढूंढ रहे हैं, तो वो जान को इस बारे में कहते हैं। वो जो वहाँ पर जॉब कर रहा था वहाँ से क्वाइट करते हुए वो बीजिंग वापस आ जाता है और वो ईबो की पर्सनल असिस्टेंट बनने के लिए डिसाइड कर लेता है। कॉन्फ्रेंस रूम में जब जान ने ईबो को पहली बार देखा था, उसकी नज़र से ही पता चल गया था कि ईबो आज भी उसे याद रखा हुआ है। वो अब अगले महीने का इंतज़ार भी नहीं कर पा रहा था कि वो अगले महीने कैसे जॉब ज्वाइन करे। वो तो कल ही ज्वाइन करना चाहता था, मगर कंपनी के रूल के आगे वो भी कुछ नहीं कर सकता था। जान कहता है, मैं काम करने से पहले मैं ऑफिस पर तो देखना चाहता हूँ। तो ईबो के डैड उसे परमिशन दे देते हैं। ईबो के साथ जान कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर आ जाता है। जैसे ही वो दोनों एलिवेटर के अंदर जाते हैं, वहाँ पर कैमरा नहीं था, तो ईबो जान के हाथ को पकड़ते हुए कहते हैं, तुम उस दिन इस तरह कैसे भाग कर आ गए? एटलीस्ट तुम्हें अपना सेल नंबर तो देना चाहिए था। तुम्हें पता है मैं तुम्हें देखने के लिए कितना ज़्यादा तरस रहा था। जान तो पूरी तरह स्पीचलेस था, वो कभी भी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था। I am sorry, ईबो कहता है, और अब अब तुम कहीं भी मत जाना। जान कहता है, मुझे ऐसा नहीं लगता। ईबो कहता है, तुम्हें ऐसा नहीं लगता? जान, मैं तुम्हें कह रहा हूँ, मैं तुम्हें इस पर कहीं भी जाने के लिए अलाउ नहीं करूँगा। मैं इतने दिनों से तुम्हारा वेट कर रहा था, फाइनली मैं तुम्हें देख पाया। अब मैं तुम्हें कहीं भी जाने नहीं दूंगा। जान, मुझे पता है हम लोगों के लिए इतना इजी नहीं है, स्पेशली मेरे फैमिली के लिए, मगर क्या तुम प्लीज़ मुझे एक चांस दोगे? तुमने दो साल पहले मुझे डिनाई करके जा चुके हो। जान कहता है, मैंने तुम्हें डिनाई नहीं किया था, मैं बस वापस गया था। ईबो कहता है, क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ? जान शौक होते हुए कहता है, क्या यहीं पर? ईबो कहता है, प्लीज़ जान। जान नर्वस होते हुए नोट करता है, तो वो दोनों पैशनेटली किस करने लगता है। ईबो को पता था उसके फैमिली में ये सब एक्सेप्ट करना इतनी आसान नहीं होगा, मगर फिर भी वो जान को अपने पास देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश था।
वो दोनों अपने मार्केटिंग डिपार्टमेंट में ऑफिस में पहुंचने पहले ईबो जान की तरफ देखते हुए कहता है, हम सारे कलीग के सामने यही शो करेंगे कि हम लोग पहले से एक दूसरे को नहीं जानते, तुम बस मेरे पर्सनल असिस्टेंट हो। जान तो थोड़ा सा नाराज़ हो जाता है, मगर अभी के लिए वो ईबो की बात पर एग्री हो जाता है। जैसे ही वो दोनों अपने ऑफिस रूम में जाते हैं, सारे स्टाफ और कलीग्स ईबो की हेल्प और एडवाइस के लिए उसके पास पहुंच जाते हैं। उन्हें एक बड़ा सा ऑर्डर मिला था जिसके बारे में वो लोग डिटेल्स जानने के लिए वो लोग मीटिंग करने लगते हैं। ईबो जान को थोड़ा सा वेट करने के लिए कहकर वो वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद जान जब अपने वॉच की तरफ देखता है जहाँ पर थ्री थर्टी बज चुके थे, वो ईबो की तरफ देखता है। ईबो जो अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी था और थर्टी मिनट शायद लग सकते थे। ईबो के लिए आज थोड़ा सा भी रेस्ट नहीं है, पहले काम है। ये जहान के लिए कोई नई बात नहीं था, इसीलिए वो एक एम्प्लॉय को कहकर वो वहाँ से चला जाता है। ऑफ कोर्स जहान थोड़ा सा डिसअपॉइंट था, वो उसे ब्रीफली सब कुछ बताना चाहता था, मगर वो ईबो को समझता था कि पहले काम है, स्पेशली ईबो जिस स्टेज पर है वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का हेड है, उसे सब कुछ क्लोजली देखना पड़ेगा। जब जान वहाँ से बाहर जाने ही वाला था कि पीछे से उसे कोई बुलाता है। जहान को लगता है वो ईबो होगा, मगर जब वो पीछे मुड़ के देखता है वो ईबो के ब्रदर वांग हाइक्वन थे, जो पेशेंसली जान का बस इंतजार कर रहे थे। तुम और मेरा भाई एक दूसरे को जानते हो ना, मैं क्लियरली तुम दोनों के आंखों में देख सकता हूँ। जान तो क्लियरली झूठ बोलने लगता है, नहीं मुझे लगता है आपको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया है, हम लोग एक दूसरे को नहीं जानते। हाइक्वान कहते हैं, रियली में तुम्हें लगता है मैं भूल चुका हूँ दो साल पहले उस क्लब के नाइट में क्या हुआ था?